तो हलो फ्रेंड्स गुड़ मॉर्निंग अलाफ यू तो अभी हम जा रहे हैं थोड़ा पंप देखने जो कि बहुत धूप चल रहा है ना इसलिए अधान के से चाही हो रहा है तो यहां देखिए इदर जरा नदी और चलते हैं नदी में और देखते हैं कि पंप चल रहा है य चल रहे हैं पंप यह देखिए रहा फंप और इधार में पा मरी को फ्रेंड्स ऐ रहा खेत और रहे हूं पर यह देखिए ल्रहा है यहां दिखिए नदी आपको दिख रहा होगा तो यह रहा है पानी पूरा सिचाई हो रहा है तो यह देखिया इधर है पूरा सिचाई करना है और यह इधर में तो यह दोठों है और आगे है वो साइड में आपको दिख रहा है तो उधर भी करना है फिर तब तक हो सकता है बारिस हो जाएगा तो फ्रेंड्स अभी हम जा रहे हैं मिर्ची लगाने तो मिर्ची का पौधा भी लेने आया है यह रहा देखिये नीचे नर्सरी मिर्ची का और से ले जाके अभी खेत में लग रहा है उधर ममी लोग लगा रही है तो वहीं पी देना है तो चलिए इससे निकाल लेते हैं कि अट कि अट कि अट कि अट कि तो यह देखिए हमने ले लिया अभी इतना और इसे पानी उसमें पानी डाल कर इसके बाद निकाला जाएगा इसतना ही पहले ले चलते हैं इसके बाद तो गाइच चलते हैं आज अपने पुराने वाले घर पर जहां पहले था तो वहां भी आपको दिखाएंगे और वहां मंगफली की खेट देखना है कि और कोडाई उसके करना है तो उसी को देखने के लिए चलते हैं जो चलिए तूर थोड़ा है टाइम तो लगेगा तो भाईयों यहां पे देखिए मंगफली तो है लेकिन बहुत चादा इसमें खरपतवार यानि की घास हो गया है इसकी करनी है कोडाई इकल से होगी इसकी कोडाई इसलिए हम आएक है देखने इसको तो यहां पे इसको दवा तो इस्प्रे हुआ था लेकिन अच्छा से नहीं बट पाया और उधर यह देखिए तो रहा मंदीर जो की पुराना है हंदानी टेंपल मंदीर है तो यहीं पे हम लोग ते मैं झसातों के नहीं कि जदूधे ट्रिक्र माणार्य यह दो इनल के रहा मंदीर. यह देख सकते हैं और इस ते अंदर यह काली माता है यह देट अभी नहीं खोलेंगे हम लेकिन यह देखुजी यह रहा मंदिर छोटा सा है बट और यह बाहर इज़र एक आम का पेड़ है जो कि खलता है और यह थोटा सा मंदिर परिशर तो फ्रेंड्स आ गए हैं घर पे ही लेकिन घर पर क्या दिखांगाने हें चाहिए मैं जोटा तो फ्रेंजिर enough इन्टरि करते हैं पर यह रहा देख्य HOL इभार जो कि थोड़ा थोड़ा भचा हुआ यह पूरा घास हो गया है पेड़ देख रहे हैं कितना बड़े बड़े हो गया है इसमें क्योंकि इसको छोड़े हुए 16 वर्स हो गया है 2007 तक हम लोग यहीं रहे थे 2007 के बाद यहां से चल दिये हैं यह देखिए इधर रूम था इधर रूम था इधर है यही जो बचा है इधर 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 पूरा देख सकते हैं पेड़ तैयार हो गया है और देखिए यह रहे पड़ोसी के घर सब इधर पहले पड़ोसी लोगा भाय ही है और यह देखिए उधर नदी साइट जी हां अभी मुफली दिखा रहे थे बादम और अभी चलते हैं और आगे थोड़ा सा नदी के उस पार उधर हो चलिए यह देखिए पुराना कुवा जहां से हम लोग पानी पूते थे पहल अ शुरा में तो लास्ट में यह देखिया गये हैं पुरा है वह तक मुफली लगी होई है देख सकते हैं किस तरह से फ़सल है पुरा और यह इसमें तुराई है और बाम है पूरा नोफली इसे भी तो कुड़ाई करना ही होगी दिए पूरा यहां पर उधर भी है तो ज़्यादा घास है तो यह इस चलिए अब यहां पर डाल लेते हैं तूद्ध तो लाइट पी आही गया है तो दूद्ध डाल लेते हैं, गरम हो जाएगा, तो चलिए, इसमें डाल लिया दूद्ध, और कर दीन के चालू इसे, तो गाई, जब थोड़ा सा कर लेते हैं, पढ़ाई, इस्टड़ी, नाइट हो गया है, रात, साथ साड़े साथ अभी बज़ रहे हैं, और यह देखिए, नोट्बुक, और इसी में कर लेते हैं, अलका पढ़ाई कर लेना है, और, फिर सब सोते हैं, और मिलते हैं, अगले ब्लॉग में, तब तक के लिए धन्यबाद, चैनल पे नहीं है, तो प्लीज सब्सक्राइब किजिए, चैनल को, और सेर किजिए, लाइक किजिए, नमारे वीडियो को, और अच्छा लगे तो, और नहीं, जो भी कमिया है, वो अच्छा लगे ते हैं